उत्तर प्रदेश राज्य से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों में से अब हम उनको एक एक करके देखेंगे। आप लोगों को मेरे साथ चीज़ों को समझते जाना है और देखते हुए चलना है, ठीक है। तो ये पहला प्रश्न है आपका और इसमें आपको पार्टिसिपेट करना है। सभी को चैट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसका क्या आंसर होगा। पहला क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश की संस्कृति का एक ऐतिहासिक पूर्वकाल है, इसमें निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित है? मतलब कह रहा है कि कौन इतिहास में आता है, इनमें से किसको इतिहास को माना जा सकता है। यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, चलिए मैं आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन को बताने से पहले, जब आप इसका आंसर बताएं उससे पहले मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ समझाता हूँ। इतिहास को हम तीन भागों में बांटते हैं, हिस्ट्री को हम तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है, तीन भागों में, ताकि आपको आंसर देना आसान रहे थोड़ा सा। पहला है आपका, क्या बोलते हैं उसको, प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल। दूसरे नंबर पे क्या बांटते हैं हम, आद्य ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, और तीसरा है ऐतिहासिक काल, ठीक है। प्रागैतिहासिक काल वो होता है जिसके कोई भी प्रमाण नहीं मिलते हैं, कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिलते, केवल पुरातात्विक सामग्री पर ही हम आश्रित होते हैं, प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। आद्य ऐतिहासिक काल वो है जिसके लेखन तो पता है, लेखन शैली तो है, पर हम अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं, तो इसका सोर्स भी पुरातात्विक जो उस समय हमें खुदाई से प्राप्त वस्तुएं होती हैं और इसका स्रोत भी वही होता है। बट ऐतिहासिक काल वो है जिसके बारे में प्रम-, लिखित प्रमाणिक साक्ष्य भी मिले हैं, पुरातात्विक अवशेष तो मिले ही हैं, साथ साथ लिखित प्रमाणिक साक्ष्य मिले हैं। तो अब बताइए निम्नलिखित में से कौन सा ऐतिहासिक पूर्वकाल है जिसमें निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित, ठीक है, हैं, कौन सम्मिलित हैं, ये ध्यान रखिएगा, नहीं है नहीं बताना है। बताइए भाई इसका आंसर। एक का सी वाले हैं यहाँ पे, सी का मतलब है ये कह रहे हैं तीन है और चार है और एक है, सी वाले काफी लोग हैं, बिल्कुल सही बात है। बुद्ध का प्रमाणिक साक्ष्य है कि नहीं है? इतने सारे ग्रंथ मिले हैं, त्रिपिटक है, सब कुछ है, पढ़ा हुआ है। नवाबों का लिखित साक्ष्य मिला है कि नहीं मिला है? नवाब शब्द लिखित तौर पे हर जगह मिला है, महाराज शब्द भी मिला है, पर प्रभु श्री राम लिखित साक्ष्य नहीं है। महाकाव्य काल जो है आपका आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। अब आप कहेंगे सर रामायण में तो है, महाभारत में तो है, तो रामायण महाभारत दो महाकाव्य काल से जुड़े हुए हैं और ये प्रमाणिक तौर पे किस समय अवधि में थे, द्वापर युग, त्रेता युग, जो कहानियां पुराणों और उनमें मिलती है वो ऐतिहासिक नहीं होकर के आद्य ऐतिहासिक या फिर अभी भी उसको पर्याप्त तरीके से, क्योंकि लिखित तौर पे तो चलिए रामायण में मिलता है, वाल्मीकि रामायण है, है ना, तुलसी जी की जो रामायण है रामचरितमानस, वो मध्यकाल में लिखी गई है ना। तो वाल्मीकि रामायण में राम का प्रमाण है, लेकिन तत्कालीन समय में प्रमाणिक वस्तुएँ नहीं मिली हैं। अब देखिए बाबरी मस्जिद विवाद जो है पूरा का पूरा एक मैटर रहा, तो प्रमाण को लेकर के काफी जद्दोजहद करनी पड़ रही है। अब जाके सुप्रीम कोर्ट ने जो है इसको स्वीकारा है। तो राम एक ऐसे व्यक्तित्व हैं, ऐसे करेक्टर हैं जो जो है ऐतिहासिक यानी प्रमाणिक काल के अंतर्गत नहीं माने गए। तो आयोग ने इसका आंसर सी सही दिया है। समझ गए अब बात को? कृष्ण भी होंगे तो कृष्ण भी गीता में मिलता है, महाभारत में ना, सब कुछ मिलता है, लेकिन तत्कालीन समय में चीजें कैसी थी कहाँ पे, वो प्रमाण नहीं मिलते। दोनों चीजें होनी चाहिए, प्रमाणिक स्रोत भी होने चाहिए और लिखित साक्ष्य भी होने चाहिए, तब जाके हम एक्सेप्ट करते हैं ऐतिहासिक। इतिहास का मतलब है प्रमाण के साथ जो मिले उसे इतिहास कहते हैं, जिसमें प्रामाणिकता हो वो इतिहास का अंग है। तो इसका सही आंसर क्या है? नमित तिवारी जी कह रहे हैं सर तो मिल तो गया है ना अब। <laughs> मिल तो गया है, लेकिन महाकाव्य काल को ऐतिहासिक काल में नहीं रखते। ऐतिहासिक काल जो देखो, अब ये तो आपका एजुकेशनली आस्था से आप हट जाइए, यहाँ पे आस्था के तौर पे देखेंगे तो राम तो फिर सबके पूज्य हैं, आराध्य हैं, है ना। तो आस्था से हट के देखना है यहाँ पे। प्रागैतिहासिक काल जो आपका है, इसकी अवधि जो आपकी है लाखों वर्ष पहले से लेकर के 2500 बीसी तक मान लीजिए, ठीक है। ये आपकी आद्य ऐतिहासिक काल 2500, यहाँ पे 1500 बीसी से लेकर के ये 600 बीसी तक था आद्य ऐतिहासिक काल, वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, और 600 बीसी से लेकर के अब तक के काल को ऐतिहासिक काल कहते हैं। और जो महाकाव्य का टाइम पीरियड है लगभग 800 बीसी के आसपास का माना जाता है, ठीक है। लेकिन प्रमाणिक साक्ष्य उस तरीके के नहीं मिले हैं, जिस कारण से इसको हम ऐतिहासिक काल के अंतर्गत नहीं रखते हैं। बस इसको इस तरीके से देखना है, ठीक है, क्लियर है। प्रमाणिक साक्ष्य के तौर पे इसको स्वीकार नहीं रखा गया, क्लियर है, स्पष्ट है, सिंपल सी बात है। इसको जब भी कभी ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो जिसने सी लगाया उसका सही है, ठीक है, सी वाले सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है गाजियाबाद में अलीगिरपुर, देखो ये आलमगीरपुर, माफ करिएगा, इंडस वैली सिविलाइजेशन है। अभी पहले आप बता दो किससे जुड़ी हुई है, सब लोग आंसर बताएँ। क्वेश्चन है गाजियाबाद जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातात्विक सामग्री का प्रतिबिंब करती है, सही आंसर क्या होगा?
ए नंबर।
सिंपल सा है, पिंटू सा क्वेश्चन है, ए सही है इसका, है ना। इसमें एक ये याद कर लीजिए, मांडा जम्मू कश्मीर से लेकर के जो सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार है, मांडा जम्मू कश्मीर से लेकर के दैमाबाद, दैमाबाद कहाँ पड़ता है आपका? महाराष्ट्र में, है ना। इसके बाद यहाँ पे है सुत कांगेडोर, सुत कांगेडोर ये आपका पड़ता है मकरान तट, बलू, बलूचिस्तान, मकरान तट। आज मैंने आईआर में पढ़ाया ना आपको बलूचिस्तान, ठीक है। वहां से लेकर के ये आपका है आलमगीरपुर, आलमगीरपुर। तो आलमगीरपुर आपका यूपी में पड़ता है, मेरठ मंडल पे, सहारनपुर पे, है ना। तो ये आपका इसका सही आंसर है, इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट है ये, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, उत्तरकालीन अवस्था की साइट है ये, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, देवबंद आंदोलन यूपी संयुक्त प्रांत में किस वर्ष में आरंभ हुआ? अब ये क्वेश्चन आप बताइए। देवबंद आंदोलन बड़ा जो है मुस्लिम धर्म सुधार से जुड़ा हुआ आंदोलन था, और कब प्रारंभ हुआ, किसने की, अब ये तो नहीं पूछूंगा। क्वेश्चन जो है, देवबंद आंदोलन यूपी संयुक्त प्रांत में किस वर्ष आरंभ हुआ था? डी वाले हैं, स्किप वाले हैं, ए वाले हैं, बताएं भाई। फैक्चुअल क्वेश्चन है, पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो कोई मतलब नहीं है। पता है तो दिमाग में बैठा लो। आठ अठारह सौ छाछठ में क्या है इसका सही आंसर? अठारह सौ छाछठ, डी सही है, जिसने भी डी लगाया है उसका सही है। याद करिए, देवबंद आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? मौलाना हुसैन अहमद ने। ना, नाम याद करिए, मौलाना, मौलाना हुसैन अहमद, हुसैन अहमद ने इसका प्रारंभ किया था, ठीक है। और इनके द्वारा दारुल उलूम की स्थापना की गई थी, दारुल उल उलूम की स्थापना की गई थी, ठीक है। देवबंद आपका यहीं पड़ता है उत्तर प्रदेश में, दारुल उल उलूम, ठीक है, इसकी स्थापना की गई थी। दारुल उल उलूम की स्थापना के साथ ही जो है ये देवबंद उत्तर प्रदेश उस समय संयुक्त प्रांत कहलाता था। तो अठारह सौ छाछठ याद कर लीजिए, देवबंद आंदोलन अठारह सौ छाछठ, अठारह सौ छाछठ से जुड़ाव रखता है। क्लियर है? चलिए अगले चलते हैं। बेगम समरू ने अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया। बताओ भाई, समरू के बारे में कितने लोगों को पता है? बेगम समरू, हम्म, स्किप। चार का, चार का बी वाले हैं, सी वाले हैं, डी वाले हैं। देखो पहले एक कहानी सुनो थोड़ी सी छोटी सी इसमें, तब आपको ये समझ में आएगा, क्योंकि अब आपको समरू तो समझ ही नहीं आएगा कि समरू कौन है। तो ये पहली बात महिला की बात हो रही है, किसी बेगम लगा हुआ है तो बेगम किसी की होंगी। अब समरू <laughs> कौन था, सबसे बड़ी दिक्कत ये। तो एक पर्सन था जिसका नाम था वाल्टर रेनहार्ट सांब्रे, सांब्रे से समरू बन गया। जैसे हमारे यहाँ पे भी मतलब मेरे साथ दो तीन दोस्त हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, तो उनमें से एक था, वो अपने आप का नाम रखे हुए थे लेसियस, बिहार से थे वो, बिल्कुल प्रॉपर लेसियस। आप, मैं जब शुरुआत में नाम बताया उसने लेसियस, मैंने कहा अरे लेसियस। एक थे उनका नाम एंड्रू एंडरसन, समझिए वो भी बिहार से थे, एंड्रू एंडरसन। ऐसे एक शिक्षक भी हैं जो है मुखर्जी नगर में है, क्रिस्टोफर फोनिक्स, <laughs> बिहार से है। कभी आप उन्हें देखिएगा प्रॉपर, बहुत अच्छी टोन है उनकी, बहुत बढ़िया इंग्लिश पढ़ाते हैं। ठीक है, तो नाम है ऐसे। और हमारे एक टीचर थे, हमारे पूजनीय हैं वो, शशांक एटम, बिहार से थे वो, हमने उनसे पढ़ा है, एल एस के डायरेक्टर हैं वो। तो मतलब नाम का एक प्रभाव पड़ता है। वैसे ही समरू साहब, इनका नाम था वाल्टर रेनहार्ट सांब्रे, ठीक है। तो ये जो है कई सैन्य, कई रियासतों में सैन्य सेवाएं इन्होंने प्रदान की थी। और बंगाल का नवाब था नब्ज खां, उसके द्वारा सहारनपुर में एक रुहेला सरदार जब्त खां थे, उसको हराने में इन्होंने प्रमुख भूमिका निभाई, ठीक है। रुहेला सरदार जब्त खां को हरा दिया गया। किसने हराया? नब्ज खां के द्वारा। नब्ज खां कहाँ का था? बंगाल का सरदार था, ठीक है। और हराने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने की? वाल्टर रेनहार्ट सांब्रे ने, ठीक है। तो ये जो पूरा का पूरा आपका भूमि वाला क्षेत्र था, सहारनपुर वाला क्षेत्र, ये सहारनपुर वाला क्षेत्र किसको दे दिया गया? सरधना वाला क्षेत्र किसको दे दिया गया? सांब्रे महोदय को दे दिया गया कि लीजिए आप जो है। तो सांब्रे महोदय का नाम समरू पड़ गया, थे सांब्रे, वहीं से समरू, और उनकी बेगम का नाम बेगम समरू हो गया। तो बेगम समरू यहां से निकल के आता है। अब जब बेगम सांब्रे महोदय खत्म हो गए, वाल्टर रेनहार्ट सांब्रे खत्म हो गए, तो उसके बाद उनकी मैडम बेगम समरू जो है शासन सत्ता में बैठती हैं। तो उनके द्वारा ही चर्च बनवाया गया था, सांब्रे महोदय चर्च ही। अब बेगम समरू, आपको लगे कोई मुस्लिम शासिका आ गई क्या? <laughs> मुस्लिम शासिका नहीं, ये एक ईसाई थे, ठीक है। तो ये एक प्रसिद्ध चर्च का निर्माण सरधना में करवाया गया था इनके पास, मेरठ के पास ही सरधना एक जगह है, तो सरधना ये पड़ता है आपका मेरठ के पास, ठीक है, मेरठ के पास सरधना है। वहां पर जो है इन्होंने सत्रह सौ तिरपन से लेकर के अठारह सौ छत्तीस इतनी अवधि तक जो है समरू महोदय ये इनके द्वारा जो है इस अवधि तक इन्होंने शासन किया है, ये इनका टाइम पीरियड था। और अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण इन्होंने मेरठ वाले क्षेत्र में करवाया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका अगला क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आपके पूर्वांचल वाले क्षेत्र से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। नवाब शुजाउद्दौला, अवध के नवाब की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा बहु बेगम का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? ठीक है, अब योगी जी होते तो गुस्सा हो जाते तुरंत, तुरंत अभी तुरंत नाम चेंज करिए, ठीक है, ठीक है, तुरंत, हाँ चलो ये सही कर दिया, ये कैसे लिखा रह गया?
तो हम भूमिका निभा देते हैं कई बार। नवाब शुजाउद्दौला की बेगम का प्रसिद्ध मकबरा बहु बेगम का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? बताएं भाई। चलो ठीक, कुछ लोग डी वाले हैं। चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। कौन है ये? खुशी राम प्रजापति जी कह रहे हैं सर गुड इवनिंग, आपके इंटायर वीडियो मैराथन क्लासेस की वजह से मेरा एसएससी सीएचएसएल में सिलेक्शन हो गया है। चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आराम से आप एंजॉय करिए और बाकी ठीक है, बाकी तैयारी के लिए तो संस्था ही है कंटिन्यूअस पढ़िए। चलिए तो इसका सही आंसर यही है, ठीक है, अयोध्या में है। और इनके बारे में तो नवाब शुजाउद्दौला की जो बेगम रानी थी उन्होंने, उनका नाम था उमाजुतुल जोहरा बानो, ठीक है, तो उन्हीं की याद में नवाब साहब ने बनवाया था अयोध्या में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। अब ये जब तक पता नहीं होगा तब तक आप गड़बड़ कर गड़बड़ कर देंगे, ये तो पता होने वाली चीज़ है, नहीं पता स्किप कर दीजिए। जोश मलिहाबादी थे, ठीक है। रघुपति सहाय फिराक, ये जो है आपके क्या थे, ये इनकी कर्मभूमि गोरखपुर वाला क्षेत्र था, कर्मभूमि जो है इनकी, और ये गोरखपुर क्षेत्र से थे, कानपुर क्षेत्र से नहीं थे, गोरखपुर से थे। तो इसका सही आंसर यही होगा। अब ये पता नहीं होगा तो आप इसको गलत कर देंगे। इसका सात का सही, छः का सही आंसर बी है, ठीक है। तो ये पता होने के ऊपर है। और ये एक टीचर थे, शिक्षक थे, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे और अंग्रेजी के शिक्षक थे, इंग्लिश पढ़ाते थे ये, ठीक है। तो नेक्स्ट अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है। अब ये वाले थोड़ा सा याद कर लीजिए, क्योंकि ये देखिए अमीर खुसरो के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो ये आपको याद होना चाहिए। अमीर खुसरो कहाँ से? एटा से ही थे, ठीक है। मिर्जा गालिब कहाँ से? आगरा से ही थे। जोश मलिहाबाद पिछले वाले में भी देखा, यहाँ पर भी वही चीज़ है, बट यहाँ पे राम प्रसाद बिस्मिल कहाँ से थे? राम प्रसाद बिस्मिल सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये आपके शाहजहांपुर, शाहजहांपुर से थे, ठीक है। और इनका जन्म हुआ है अठारह संतानवे में, 1897 में। और राम प्रसाद बिस्मिल को आपको पता होगा फांसी हुई थी। महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद के सहयोगी थे और काकोरी कांड जब हुआ था, काकोरी में लूट हुई थी, उस लूट में मुख्य जो है कर्ता धर्ता के तौर पे यही थे और 1927 में इनकी फांसी हो गई। 1927 में ये फांसी के फंदे में झूल गए। ठीक है, तो राम प्रसाद बिस्मिल ये आपके एक भारत के प्रसिद्ध क्रांतिकारी थे और देश के जो है इंडियन फ्रीडम फाइटर हैं। तो सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये इन्हीं के द्वारा रचना लिखी गई है। ठीक है, और अमीर खुसरो के बारे में आपको पता है बारह सौ तिरपन में इसका जन्म हुआ। पटियाली एक जगह पड़ता है एटा में, पटियाली एटा में एक जगह पड़ती है, वहां पर अमीर खुसरो का बारह सौ तिरपन में जन्म हुआ। तो अमीर खुसरो कहाँ से जुड़ाव रखते हैं? एटा से, याद रखना है। ठीक है, चलिए, और बाकी मिर्जा गालिब आगरा और जोश मलिहाबाद। ठीक, चलिए अगला है, निम्नलिखित में से किसका जन्म आगरा में हुआ? बताइए भाई, अभी ऊपर थे कुछ आगरा वाले।
मिर्जा गालिब।
मिर्जा गालिब, तो एक तो मिर्जा गालिब आ गए, ठीक है, लेकिन यहाँ पे गड़बड़ है, आयोग है तो कहाँ गड़बड़ नहीं करेगा। यहाँ पे मीर तकी साहब का भी जन्म आगरा में हुआ, तो यहाँ पे दो ऑप्शन सही निकल रहे हैं। अब ये आपको पता होगा तो आप लगाएंगे भी, तो ये हम क्या करेंगे, निरस्त करा देंगे, क्वेश्चन निरस्त है। ट्विटर में ट्रेंड चलेगा, दो क्वेश्चन हटाए जाएं तो हटा दिए गए। ठीक है, तो ये इसके दो ऑप्शन सही है।
तो इसमें भी ई दे देना चाहिए था बिहार।
हाँ, बिहार वाले तो बिहार जितना दिमाग नहीं है, वो बुद्ध की धरती है, ज्ञान के सब लोग वहाँ पे आयोग भी प्राप्त हो गया ज्ञान ई ऑप्शन का, खत्म बात, तो जाओ कहीं जाना है। इलाहाबाद स्थित अल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण किया गया, ये आसान है, ठीक है, बहुत इजी है। अल्फ्रेड पार्क को ही पहले देखो, इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। पहले इसका नाम था हॉर्नबिल मेमोरियल, ठीक है, और यहाँ पे भारत का एक तरीके से वहाँ पे हॉर्नबिल मेमोरियल था, वहाँ पर कंपनी गार्डन बोलते थे इसको। उसके आसपास एक बहुत बड़ा गार्डन था, वो एक तरीके की विधानसभा थी। पहले वहीं से ही उत्तर प्रदेश का शासन प्रशासन कंपनी गार्डन चलाया जाता था। फिर इसके बाद जो है स्वतंत्रता संग्राम के बाद आपको पता है कि सुभाष चंद्र बोस को यहीं पर सुभाष चंद्र बोस ने खुद को जो है गोली मार ली थी, ठीक है, पुलिस मुठभेड़ हुई थी और फिर अंतिम गोली उन्होंने खुद को मार ली, ठीक है। तो चंद्रशेखर जो है, जो है आज़ाद जी के नाम पे ही इसको जो है क्या किया गया, इसका नामकरण चंद्रशेखर आज़ाद पार्क रखा गया है। तो चंद्रशेखर आज़ाद इसका सही आंसर है, ठीक, कंपनी गार्डन। नेक्स्ट है मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ स्थित है? बताएं भाई, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ स्थित है?
क्या सही है? दसवें का पता होगा तो ठीक है, नहीं पता होगा थोड़ा ना लगा ले जाएंगे आप आंसर, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। सी सही है इसका, लखनऊ का सी है और इसकी स्थापना जो है 1957 में की गई थी और लखनऊ में स्थित है। तो कुछ देखो इस तरीके के आपके प्रश्न हैं, कहाँ पे क्या अवस्थित है, वहाँ के जो प्रदेश के जो प्रमुख व्यक्तित्व हैं उनका जुड़ाव कहाँ से है, तो हर तरीके से मिले जुले क्वेश्चन आते हैं। तो उत्तर प्रदेश से ये जुड़े हुए क्वेश्चन थे आपके, ठीक है। आगे एक क्रम हम लोग कंटिन्यूअस सिलसिला जारी रखेंगे यूपी के क्वेश्चन और स्टेट वाइज हर एक स्टेट के क्वेश्चंस को लेकर के मैं आप लोगों के चलूँगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश अभी हम लोग डायरेक्टली, अब इसका मेंस भी मैंने चालू कर दिया है, मेंस के भी क्वेश्चन हुए, तो हर एक स्टेट को भी इसी डायरेक्शन पे लेके चलेंगे। और यदि ये चीज़ें कंटिन्यूअस हुई तो फिर एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन होगा आप लोगों का, मतलब एग्जाम को लेके। मेन ये है कि देखो पता होना चाहिए, फैक्ट और तथ्य नहीं पता होंगे आप एग्जाम हॉल पे अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, है ना। और एक बार यदि आप पढ़ लें पूरे सिलेबस को, तभी मैं कहता हूँ संपूर्णता से पढ़ के जाओ। जब तक आप एक बार पूरा पढ़ेंगे नहीं तब तक शायद आप बहुत अच्छा परफॉर्म ना कर पाएँ, ठीक है। तो ये रहा, और जितने बच्चे हैं एक बार जो है।